नमस्कार, gkinmarwadi यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट टेस्ट सीरीज को डिस्कस कर रहे हैं। अगर आप भी कंप्यूटर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आज ही हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें डेली टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करने के लिए। आज की टेस्ट सीरीज का पहला प्रश्न आपके सामने है, किसी स्पेसिफिक सेल में जाने के लिए कौन सी कुंजी का आप प्रयोग करेंगे? F two, F three, F four या एफ फाइव? जल्दी से आपका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। इसके लिए आपके पास दस सेकंड का समय है। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने है, किसी स्पेसिफिक सेल में जाने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? एफ फाइव। डी वाला ऑप्शन जिन्होंने भेजा है उनका आंसर एकदम सही है। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न, नई वर्कशीट ऐड करने के लिए शॉर्टकट कीज क्या है? Alt plus shift plus F two, alt plus shift plus F one, alt plus shift plus F four या alt plus shift plus F three. Answer जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखें सभी। तो यहाँ पर देखिए दूसरे प्रश्न का उत्तर आपके सामने है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आपके B, alt plus shift plus F one. नई वर्कशीट अगर आपको ऐड करनी है आपके एक्सेल के शीट के अंदर, वर्कशीट के अंदर, तो आप लिखेंगे, आप, आप जो है शॉर्टकट की यूज करेंगे alt plus shift plus F one. आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है, एक्सेल में फंक्शन इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? Shift plus F three, shift plus F, control plus F three और ऑल्ट प्लस एफ थ्री। तो देखिए प्रश्न संख्या तीन का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या तीन का आपके राइट आंसर होगा A, shift plus F three. Excel में अगर आप कोई फंक्शन को इंसर्ट करना चाहते हैं तो वहां पर आप जो है फंक्शन के अंदर आप टैब के ऊपर क्लिक करने के बजाय जो है डायरेक्ट आप कीबोर्ड से शिफ्ट के साथ एफ, एफ थ्री दबाएंगे तो आप सीधे फंक्शन को इंसर्ट कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न है, काउंट करने का सही फॉर्मूला क्या है? डॉलर काउंट और फंक्शन, डॉलर काउंट फंक्शन हो गया, बी है आपका इक्वल काउंट, सी आपका हैश काउंट और डी है आपका एज रीड काउंट।
तो यहाँ पर देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूँ। इस प्रश्न का आपके उत्तर होगा बी इक्वल काउंट। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अगर एक्सेल के अंदर आप कोई भी फॉर्मूला लिखना चाहते हैं तो उससे पहले आपके जो है इक्वल साइन का प्रयोग करते हैं। काउंट का मतलब होता है कि जो आप रेंज सेलेक्ट कर रहे हैं उस रेंज में कितनी वैल्यू है, कितनी वैल्यू नहीं है। तो जितनी वैल्यू है उसको काउंट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, काउंट का यूज कर सकते हैं। इसके साथ एक काउंट का ब्लैंक भी सॉफ्टवेयर होता है, काउंट ब्लैंक भी होता है फॉर्मूला। काउंट ब्लैंक का मतलब होता है कि किसी सेलेक्ट की गई रेंज में कितने खाली जो है कॉलम है उनको गिनने के लिए आप काउंट ब्लैंक करेंगे। अगर आपको कोई इस कोई भी एक स्पेसिफिक कोई वैल्यू काउंट करनी है, जैसे कोई भी एक से दस तक कॉलम है, एक से दस तक रो है, उसमें से आपको उस रेंज में से कोई भी एक वैल्यू गिननी है, जैसे राम कितनी बार लिखा गया है, तो इफ काउंट यूज करेंगे आप, काउंट इफ का। काउंट इफ का यूज करके आप फंक्शन के अंदर आप जो है वहाँ पर आप जो भी फॉर्मूले के अंदर आप जो यूज वैल्यू रेंज करना चाहते हैं तो उस रेंज को आप इस ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। तो उस रेंज के अंदर कितनी बार राम आ रखा है वो गिनने के लिए काउंट इफ यूज करेंगे। खाली जगह को काउंट करने के लिए आप काउंट ब्लैंक का यूज करेंगे। आगे बढ़ते हैं। वीडियो अच्छा लग रहा है तो सभी मित्रों से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें, जिससे हमारा भी हौसला बढ़ता है और हम भी आपके लिए ऐसी टेस्ट सीरीज हमेशा लेते आ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न है, एक्सेस में डेट एंटर करने की शॉर्टकट की क्या है? Control plus colon, control plus two, control plus semicolon और कंट्रोल प्लस वन। सभी बता दें जल्दी से कमेंट बॉक्स में। एक्सेस में, एम एस एक्सेस में डेट एंटर करने की शॉर्टकट की क्या है? तो देखिए पांचवें प्रश्न का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूँ। पांचवें प्रश्न का उत्तर जिन्होंने दिया है, पांचवें प्रश्न के अंदर आपका राइट आंसर होगा सी, कंट्रोल प्लस सेमीकलन से हम जो है एक्सेस में कोई भी डेट को एंटर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या छह आपके सामने आ रहा है। हाइपरलिंक इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? Control plus H, control plus K, control plus S, alt plus S या फिर आपके ऑल्ट प्लस के। तो यहाँ पर देखिए आपके प्रश्न संख्या छह का उत्तर लेके आ रहा हूँ। प्रश्न संख्या छह के अंदर आपका राइट आंसर जो है हाइपरलिंक को इंसर्ट करने के लिए आपकी की किस की का यूज करते हैं, तो इसका उत्तर होगा आपके बी, कंट्रोल प्लस के। हाइपरलिंक को इंसर्ट करने के लिए आप जो है कंट्रोल प्लस के का प्रयोग करेंगे। ठीक है, हाइपरलिंक होता क्या है यहाँ पर समझिए कि दो या दो से अधिक पेज के आपस में आप दो या दो से अधिक पेज को आपस में जो इंटरनेट के जो पेज हैं, ठीक है, एच टी एम एल पेज है, उनको आप आपस में जोड़ना चाहते हैं या किसी एक पेज के साथ किसी दूसरे पेज को जोड़ना चाहते हैं तो आप हाइपरलिंक का यूज करते हैं। ठीक है, तो आप कंट्रोल प्लस के का यूज करके जो है हाइपरलिंक इंसर्ट कर सकते हैं। मान लिया आप एम एस वर्ड के अंदर या एम एस एक्सेल या M S M S Excel के अंदर कोई भी एक ऑब्जेक्ट है जिसको क्लिक करने के बाद कोई दूसरा पेज ओपन हो तो उसको आप सेलेक्ट कीजिए ऑब्जेक्ट को, उसके बाद आप कंट्रोल प्लस के दबाएंगे तो वो आपसे हाइपरलिंक इंसर्ट करने के लिए जो है आपसे लिंक जो है इंसर्ट करने के लिए आपसे पूछ लेगा, इनपुट करने के लिए। ठीक है, समझ में आ गया आप सभी को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, वर्कशीट में कौन से फॉर्मूले लगे हैं, इसे देखने की शॉर्टकट की क्या है? Control plus tilde, control plus semicolon, control plus dot, control plus आपके डॉट और कंट्रोल प्लस फाइव। सभी बता दें जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर। तो यहाँ पर देखिए आपका जो इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूँ। सातवां प्रश्न है आपका, वर्कशीट में कौन से फॉर्मूले लगे हैं, मतलब आपने वर्कशीट में कौन कौन से फॉर्मूले यूज किए हैं उसको देखने की शॉर्टकट की क्या है आपका? ए कंट्रोल प्लस टिल्ड, ये जो आइकन है इसको टिल्ड कहा जाता है। ठीक है, तो कंट्रोल प्लस टिल्ड की मदद से आप जो है वर्कशीट में कौन से फॉर्मूले है ये देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न है, नेक्स्ट सेल को सेलेक्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? टैब, होम, एंड या एस्केप। तो आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर आ रहा है, नेक्स्ट सेल को सेलेक्ट करने की शॉर्टकट की क्या है, तो इसमें होगा आपके ए टैब। टैब से जो है आप क्या कर सकते हैं, जैसे आप अभी ए वन पे खड़े हैं, ठीक है ना, आप ए वन को सेलेक्ट कर रखा है आपने, और अगर आप नेक्स्ट टैब पे जाना चाहते हैं तो आप टैब बटन को यूज करेंगे तो उस नेक्स्ट सेल में चले जाएंगे। अब यहाँ पर बात आती है आपके सेल कैसे कहते हैं, तो सुनिए, जहां पर रो और कॉलम आपस में मिलते हैं तो उस जगह को हम सेल कहते हैं, और इस सेल का जो एड्रेस होता है उसको हम सेल एड्रेस कहते हैं। और दो या दो से अधिक रेंज की सेल को अलग डिफाइन करने के लिए हम जो है कोलन का यूज करते हैं। ध्यान रखना, दो या दो से अधिक सेल को रेंज को सेलेक्ट करने के लिए उसमें जो आप उस सेल सेल एड्रेस को दिखाएंगे तो उसके बीच में आप कोलन का यूज करेंगे। जैसे ए को ए फाइव अनुपात ए सिक्स, ठीक है, ए वन अनुपात ए ट्वेंटी, ये सारे के सारे इसके उदाहरण हैं। ठीक है, तो दो या दो से अधिक सेल रेंज को विभाजित करने के लिए आप कोलन का यूज करेंगे, और नेक्स्ट सेल को सेलेक्ट करना है तो आप टैब बटन का प्रयोग कर सकते हैं। नौवां प्रश्न है, सेल में करेंसी फॉर्मेट अप्लाई करने की शॉर्टकट की क्या है? Control plus shift plus nine, control plus shift plus dollar, shift plus F seven और ऑल्ट प्लस एफ टेन। सभी जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएं।
तो आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या नौ के अंदर जिन्होंने उत्तर दिया है सभी उत्तर जांच करें। प्रश्न नौ का आपके सही उत्तर होगा B, control plus shift plus dollar. Control plus shift plus dollar से आप क्या कर सकते हैं, करेंसी फॉर्मेट को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, करेंसी फॉर्मेट को अप्लाई करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और एफ, कंट्रोल शिफ्ट और डॉलर यूज साइन का जो है आप यूज करेंगे। आगे बढ़ते हैं भाई। दसवां प्रश्न है, सेल में परसेंटेज फॉर्मेट को अप्लाई करने की शॉर्टकट की क्या है? Control plus shift plus nine, control plus shift plus ten, control plus shift plus प्रतिशत और एफ टेन। सभी अपना उत्तर जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख देवें। तो बहुत ही सरल सा इसका उत्तर है, control plus shift plus percentage का यूज करके आप किसी भी सेल में जो है परसेंटेज जो फॉर्मेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो 10 प्रश्न हो चुके हैं। अगला ग्यारह प्रश्न आपके सामने लेके आ रहा हूं। सभी जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आप सभी के लिए कंप्यूटर शिक्षक भर्ती के लिए जो है दो सौ प्रश्नों की टेस्ट सीरीज बहुत जल्द आपको इस चैनल पर देखने को मिलने वाली है। उसके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकेंगे आप, तो उसके लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप। ग्यारह प्रश्न है, सेल में एक्सपोनेंट नंबर फॉर्मेट अप्लाई करने की शॉर्टकट कीज क्या है? Control plus shift plus F nine, alt plus nine, alt plus ten और पर कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस। जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में बता दें। तो देखिए यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, इस प्रश्न का उत्तर होगा D, control plus shift plus आपका जो ये अप एरो का जो साइन है इसकी मदद से हम एक्सपोनेंट नंबर फॉर्मेट को अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपोनेंट नंबर फॉर्मेट को अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखिए बारह प्रश्न है, सेल में डेट फॉर्मेट, सेल में डेट फॉर्मेट करने की शॉर्टकट की क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। Shift plus ten, control plus shift plus hash, shift plus one plus semicolon, control plus shift plus dollar. आप सभी अपना उत्तर जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दें। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर प्रश्न संख्या बारह के अंदर जिन्होंने उत्तर दिया है अपना उत्तर जांच कर लें। प्रश्न संख्या बारह के अंदर आपका उत्तर होगा control plus shift plus hash से हम डेट फॉर्मेट को अप्लाई कर सकते हैं। तेरह प्रश्न है, पूरी रो सेलेक्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? Shift plus space, control plus space, alt plus space या एफ नाइन।
तो देखिए तेरहवें प्रश्न के अंदर उत्तर आपका, तेरहवें प्रश्न के अंदर आपका उत्तर होगा ए, शिफ्ट प्लस स्पेस से पूरी कोई भी जो रो होती है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको मैंने जैसे भी बताया था कि जो रो होती है और जो कॉलम होते हैं वे दोनों मिलकर जो है किसी एक सेल का निर्माण करते हैं और सेल की जगह या एड्रेस को हम सेल एड्रेस कहते हैं। आगे बढ़ते हैं चौदहवें प्रश्न की ओर। चौदह प्रश्न है, ओपन वर्कबुक्स को स्विच करने की शॉर्टकट की क्या है? Control plus F five, control plus F six, control plus F seven और कंट्रोल प्लस एफ नाइन। सभी जल्दी से अपना उत्तर लिख दें। तो देखिए प्रश्न संख्या चौदह का आंसर, प्रश्न संख्या चौदह का आपके राइट आंसर होगा B, control plus F six से ओपन वर्कबुक को स्विच करने की जो है ये शॉर्टकट की है। और लास्ट दस पंद्रह प्रश्न आपके सामने है, कोस इवन फैक्ट एक्स किस कैटेगरी के फंक्शन है? डेटा, मैथ या ट्रिग, डेटा या फिर आपके स्ट्रिंग। यहाँ पर आपके डेटा दो बार छप चुका है, उसके लिए क्षमा चाहते हैं। आपको डेटा, मैथ या ट्रिग या स्ट्रिंग, इन तीनों में से बताना है सही कौन सा है। तो देखिए आपके सामने पंद्रहवें का प्रश्न का उत्तर, पंद्रहवें प्रश्न का उत्तर होगा आपके बी, मैथ या ट्रिग। कोस की कोस इवन फैक्ट या एक्सपोनेंशियल जो है वो मैथ या ट्रिगर जो है आपके कैटेगरी के फंक्शन है। तो साथियों यहाँ पर आपको आज की टेस्ट सीरीज कैसी लगी है सभी अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे channel GK in Marwari channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।